वेस्ति जीवन और परिसानियों को छोड़ कर मैं आपको गाव ले चलता हूँ जहां इकांद और सान्ती है वक्षियों की चेह चेहाट और ताजी हवा है वहाँ के लोग अपने काम में वेस्त और खुर्ष हैं तो चलिए आज दिखाते हैं एक खुबसूरत गाव गाव के लोग काफी सुकून भरी जिन्दगी विताते हैं देखिए चारो तरफ फसले, तलाप, नाला और छोटे जरने मुझे यहाँ आकर बहुत अच्छा लग रहा है गाव के लोग जदा दिखावा नहीं करते हैं और नहीं अपने पहनावे में इतना ध्यान देते हैं गाव कर खेत कती गएं तुमों के खेत में जल्डूबी धान दिखिस तेकर बारे में गाव कर गुभईया बतावा थें अवा थोड़ा सा जानती जल्डूबी धान कर बारे में यह बाढ़ेल ना तो आछा से धान हर वेला और मनने कि इंहें घास नहीं होगाई दबाए में धबाई दबाए में तोखेय घाय में हमलाई में लगे लगे जाए इसमार नाम बीजय कुमार है विजय कुमार कुन कहां हुए है यह पहर पारा पंच्य इत्यमडी परा है तो देखा तो बहुत पर कुर्थी लगया हाँ पूरा ये जग ले लेका रोजग टक है ना अब कोई करती लगया है बस यहीं तक है फुल नहीं आई से अधिससाथ नहीं से फुल अभी नहीं आया है अभी कुछ टाइम लगे ब्कुल आने नहीं है और महिना में लगी फुल म कि अब ओफ़ए लगया हाँ है लोगे अजय तो नगदेग्रेदा में लगया अल दिखाता है लोगे तो हर साल बुन हां की यसों हो हर साल से उसको बुन रहे तो खेरिकर तो फैदा है वेल उसको खेरिकर के और हुड़े हाँ उसको भी आल इस दो बोलते हैं अच्छा बिम तो बाकी तो कुछ नहीं तो खेरी कर मतलब आने दिन नावा खाते हैं हाँ उकर से मतलब धान से पहले उसको नाया खाते हैं पहले खेरी कोड़ा उल्वा लेते हैं इसके बाद जो है तो धान नाया खाते हैं हम लोग तो खेरी कोड़ा खाते हैं हम लोग तो खेरी कोड़ा न नहीं मिले कारण में यह द्हान के साथ में ही सको काटा जाता है दूसरी वाला इसको सिराली बोलते है तो यह है तो यह है संग्वारीमन सिराली खेर ही जो भईया लगाईन है यह आस-पास कुहों नहीं है खेर ही कोई कती नहीं लगाए है तो कोई-कोई है तो बढ़िया से नई बाल खुबते है अजी तक और इसमें थोड़ा सा दू कलर का है मानिया लाल भी है और सफेद भी है लाल खेर ही मतलब यह पोठ है ना वह तो नहीं है ना खंकरी टैप से नहीं पोठाए है दो कलर का है दोनों पोठ है और जोता थे नागर का लगियों में उसमें तो शर्सों बून रहें खेसकारी बून दिया हूं खेसारी पानी यही तो हो जही हो है निचे निचे जाएगा तो फले घाच्छा तो झाल